जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे आज भी सुबह सवेरे बंद हुई थी। आज भी ट्रैफिक को रोकना पड़ा और ट्रैफिक पुलिस कर्मियों को यह ऐलान करना पड़ा कि अगर आपको जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे पे चलना है तो आप पहले ट्रैफिक पुलिस विभाग से मालूम कीजिएगा कि क्या ट्रैफिक सुचारू रूप से हाईवे पे चल रहा है या नहीं चल रहा है। कारण यह बताया गया कि बहुत सारी जगहों पर लैंडस्लाइड आया है, लैंडस्लाइड आने के कारण रास्ता बंद हो गया है। इसी के चलते अगर आप घर से प्लान करते हैं कि आपको श्रीनगर जाना है या श्रीनगर से आप जम्मू आना चाहते हैं तो आप अपनी, अपना सफर ट्रैफिक पुलिस का अध्यादेश आने से पहले या ट्रैफिक पुलिस की जा, जानकारी, ट्रैफिक पुलिस से जानकारी लेकर ही शुरू करें। ये हालात हैं जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे के। लेकिन इन हालातों के बावजूद आप नाशरी का टनल 160 रुपया देकर क्रॉस करते हैं। 80 रुपया वहां पर टोल था और 80 को सीधा बदलकर 160 कर दिया गया। कुछ नेताओं ने थोड़ा शोर वोर मचाया, लेकिन उसके बाद सब खामोश और अब आम आदमी की जेब से 160 रुपया जो है वो जा रहा है उस एक नेशनल हाईवे के लिए, जो नेशनल हाईवे बारिश की चंद बूंदें गिरते ही बंद हो जाता है। और अगर बारिश ना भी हो, मौसम थोड़ा खराब हो जाए तो नेशनल हाईवे बंद हो जाता है। और अब आपको एक और अच्छी खबर दे दें कि अप्रैल 1 से इन तमाम टोल प्लाजाओं पर टोल की बढ़ोतरी होने जा रही है। जहां तक उजरू टोल प्लाजा का ताल्लुक है, उस पर ऑलरेडी बढ़ोतरी हो चुकी है। हालांकि कार, जीप और वैन का टोल नहीं बढ़ाया गया है, लेकिन जब आप दुतरफा जाएंगे तो आपको 5 रुपए ज्यादा देने पड़ेंगे। इसी तरीके से light commercial vehicle, bus, truck, 3 axle वाली गाड़ी, 4 से 6 एक्सल वाली गाड़ी, उसके अलावा 7 या उससे ज्यादा एक्सल वाली गाड़ियों का टोल भी बढ़ाया जाएगा। इसी तरीके से ठंडी खुई टोल प्लाजा की मैं बात करूं तो 1 अप्रैल 2023 से नई दरें लागू हो गई थी और उसके बाद 31 जनवरी 2024 को ही टोल बदल दिया गया। और आप ऑलरेडी आप जानते हैं कि आप 85 रुपया जो है वो टोल देते हैं, 135 रुपया एलसीवी का टोल देते हैं, वो ऑलरेडी एक बार रिवाइज हो चुका है। अब 31 मार्च 2024 आज है और 1 अप्रैल से नई दरें, नए रेट लागू होना तय है। देखना यह होगा कि National Highway Authority of India revise करती भी है कि नहीं, क्योंकि चुनाव चल रहे हैं। हो सकता है चुनावों के चलते फिलहाल टोल को रिवाइज न किया जाए और जब चुनाव खत्म हो जाए, नतीजे निकल जाएं, उसके बाद टोल रिवाइज हो। माणा टोल प्लाजा की अगर मैं बात करूं तो वहां पर तो ऑलरेडी 160 रुपये आप सिंगल जर्नी का दे रहे हैं और अगर आपकी डबल जर्नी है तो आप 240 रुपया टोल ऑलरेडी दे रहे हैं। और ये टोल भी रिवाइज किया गया है और ये टोल भी आज आजकल आप लोग पे कर रहे हैं। लांबर टोल प्लाजा की मैं बात करूं तो वहां पर 155 रुपया कार का टोल है, 245 रुपया एलसीवी, बस ट्रक का 515, 3 एक्सल वाली गाड़ी का 810, 4 से 6 एक्सल वाली गाड़ी का 810 और एच एम का भी 810 रुपया टोल है। लखनपुर टोल प्लाजा की बात की जाए तो कार जीप वैन का सौ रुपया टोल है, एलसीवी का एक सौ पैंसठ है, बस ट्रक का तीन सौ पैंतालीस है, तीन एक्सएल वाली गाड़ी का तीन सौ पचहत्तर के करीब करीब टोल है। कचकूट टोल प्लाजा की बात की जाए तो ये भी 120 से शुरू होता है, एक सौ पचानवे, चार सौ पांच, चार सौ चालीस, छह सौ पैंतीस, छह सौ पैंतीस, सात सौ सत्तर टोल है। यानी छह मैं ये गिनती कर रहा था कि टोल प्लाजा कितने हैं। एक आपका उजरू का टोल प्लाजा, दूसरा ठंडी खुई का, तीसरा मड़ा का टोल प्लाजा, चौथा लांबड़ का टोल प्लाजा, पांचवा लखनपुर का और छोटा कचकूट का टोल प्लाजा। और इन तमाम टोल प्लाजाओं पर आपको अगर कार जीप वैन में जाना है तो एक सौ पचपन रुपया, पचासी रुपए, एक सौ साठ रुपए, एक सौ पचपन रुपए, उसके बाद सौ और एक सौ बीस रुपए। यानी सिर्फ एक टोल प्लाजा है जहां आपको पचासी रुपए आप दिया करते थे, ठंडी खुई का टोल प्लाजा। बाकी तमाम टोल प्लाजाओं पर आपको अच्छा खासा टोल देना पड़ रहा है। मामला उन टोल प्लाजाओं का नहीं है जिन टोल प्लाजाओं पर रोड ठीक है, यानी जहां पर रोड बिल्कुल अच्छी है उसके लिए, उसकी मेंटेनेंस के लिए पैसा भी आम आम लोग दे रहे हैं, वहां टोल देने में भी किसी को कोई दिक्कत नहीं है। सवाल यह है, जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे जो अक्सर और बेशतर बंद रहता है, लंबे लंबे आज भी जाम लगते हैं, जब बहुत कंजेशन जिस रोड के ऊपर है, उस कंजेस्टेड रोड का भी आप अच्छा खासा टोल दे रहे हैं। और कमाल ये देखिए कि साल के खत्म होने से पहले ही टोल को रिवाइज किया गया, और अब समझ में ये आ रहा है कि टोल पहले ही इसलिए रिवाइज किया गया क्योंकि टोल को शायद चुनाव के वक्त में रिवाइज करना मुमकिन नहीं होता। अब अगर इस तरीके से सरकारें फैसला लेंगी, जैसे मैंने आपको कहा, जो रास्ते तो बहुत बेहतरीन है उनके लिए टोल देना बनता है, देना भी चाहिए, और अच्छे रास्तों के लिए टोल देने में किसी को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। लेकिन जब अभी तक जम्मू श्रीनगर के नेशनल हाईवे मुकम्मल हुई ही नहीं है, आपने कौन सी ऐसी रोड लेंथ बना ली जिस रोड लेंथ को बनाने के बाद अब आपको लगता है कि जी एक सौ अस्सी का एक सौ साठ किया जाना चाहिए। और कमाल की बात तो ये भी देखिए कि आम आदमियों के नुमाइंदे भी कमाल के हैं, वो भी ये बात नहीं करते, वो भी National Highway Authority of India से नहीं पूछते ये कैसे आपने अस्सी का एक सौ साठ कर दिया, कौन सी रोड है जो आपने मुकम्मल कर ली हुई है जिस रोड का आपको लगता है कि टोल आम लोगों से वसूला जाना चाहिए। ये सवाल इसलिए लोग नहीं पूछते क्योंकि इन सवालों के ऊपर तो आम जनता की भी नजर नहीं है। आम जनता की परेशानी बिजली पानी सड़क नहीं है, आम जनता की परेशानी टोल प्लाजा नहीं है, आम जनता की परेशानी जो है ये नहीं है कि टोल प्लाजा के ऊपर टोल बढ़ा है तो क्यों बढ़ा है, वो इसलिए नहीं है क्योंकि आम जनता इन मुद्दों में इंटरेस्टेड ही नहीं है। आम जनता उन मुद्दों में इंटरेस्टेड है जिन मुद्दों से आम जनता की दिनचर्या को कोई फायदा या नुकसान होने वाला नहीं है।
यानी आपकी, आपके घर में रोटी आ रही है नहीं आ रही है, इस पे कोई चिंता, चिंतन मंथन नहीं है। चिंतन मंथन जिन चीजों पर चल रहा है उन चीजों का फायदा राजनीतिक दलों को तो हो सकता है, पर आम आदमी को उसका कोई फायदा नहीं होता। और विपक्ष को भी देख लीजिए, विपक्ष की हताशा का और विपक्ष की बुरी हालत का अंदाजा आपको इस बात से लग सकता है कि विपक्ष को भी ये नहीं पता कि भाई कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिन मुद्दों पर सरकार को घेरा जा सकता है या सरकार के समक्ष कोई बात रखी जा सकती है। विपक्ष भी वो मुद्दे उभारता है या उन मुद्दों पर बात करता है जो आम आदमी के मुद्दे नहीं है। तो खबर फिलहाल यही है कि कल एक अप्रैल है, अब देखना यह होगा कि चुनाव के चलते टोल बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है, लेकिन उम्मीद यह है और National Highway Authority of India का कानून भी यही कहता है कि साल जून खत्म हो, नए साल की शुरुआत में ही टोल बढ़ता है। अब आपको यह तय करना है कि बाकी जितने रास्ते वहां पर तो टोल दीजिए और ईमानदारी के साथ दीजिए, टोल देना बनता भी है, क्योंकि मेरा और आपका काम भी है कि हम देश की तरक्की में आ, हम, हमारा योगदान भी होना चाहिए, वो हम बिल्कुल करेंगे। लेकिन जो रास्ते बने ही नहीं, जिन रास्तों पर कंजेशन है, जिन रास्तों पर लैंडस्लाइड है, जिन रास्तों पर पत्थर ऊपर से आ रहे हैं, जिन रास्तों के का आज भी खस्ता हाल है, उन रास्तों के लिए जब आप टोल काटते हैं तो फिर यह मजबूर होकर कहना पड़ता है, चूंकि Jammu Kashmir के नेता और राजनेता इन मुद्दों पर बात नहीं करते, इसीलिए National Highway Authority of India को भी लगता है कि जो मन आए करो, कौन पूछता है।